क्लास एट के साइंस में हम लोग चैप्टर नंबर ट्वेल्व पढ़ रहे थे, जिसका पार्ट वन और टू ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। अगर आपने उन दोनों पार्ट्स को नहीं देखा है तो पिंड कमेंट में उसका लिंक है, उसे ज़रूर देख लीजिएगा। ये इस चैप्टर का तीसरा पार्ट है, जिसमें कि बचे हुए सभी टॉपिक्स को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। आपके क्लास के ऑलमोस्ट हर सब्जेक्ट के वीडियोस आपको DAV GURU के PLAYLIST में मिल जाएंगे, जिनकी मदद से आप अपने एग्जाम का प्रिपरेशन बेहतर तरीके से कर सकते हैं और एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। यहाँ पर डेली नए वीडियोस भी ऐड होते रहते हैं, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलता रहे। आज हम लोग इस चैप्टर के सबसे अंतिम के चार टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, जिसमें कि सबसे पहला है ऑडिबल एंड इनऑडिबल साउंड, दूसरा है नॉइज़ एंड म्यूजिक में डिफरेंस, तीसरा है नॉइज पॉल्यूशन और चौथा है हियरिंग इम्पेयरमेंट। इतना पढ़ने के बाद ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ऑडिबल एंड इनऑडिबल साउंड, जैसा कि हमें नाम से ही पता चल रहा है, जो साउंड हमें सुनाई देता है उसे ऑडिबल कहते हैं और जो साउंड हमें नहीं सुनाई देता है उसे इनऑडिबल कहते हैं। अब तक हमने जितना कुछ पढ़ा उससे ये क्लियर है कि वाइब्रेशन के कारण साउंड प्रोड्यूस होता है, लेकिन क्या इसका रिवर्स भी पॉसिबल है? तो इसका आंसर है हाँ। जैसे वाइब्रेशन के कारण साउंड प्रोड्यूस होता है, वैसे साउंड के कारण वाइब्रेशन भी प्रोड्यूस होता है। लेकिन क्या हम हमेशा उस साउंड को सुन पाते हैं जो वाइब्रेशन के कारण क्रिएट होता है? तो इसका आंसर है नहीं। कभी-कभी ऐसा वाइब्रेशन भी होता है जिससे प्रोड्यूस साउंड हमें सुनाई नहीं देता है, वो हमारे लिए इनऑडिबल होता है। इस बात को हम एक्टिविटी टेन से भी समझ सकते हैं। इसके लिए सिंपली आपको एक ड्रम लेना है और उसके मेम्ब्रेन को हल्के से स्ट्राइक करना है। इससे मेम्ब्रेन में वाइब्रेशन भी होने लगेगा। लेकिन अगर आप किसी दूर खड़े व्यक्ति से पूछेंगे कि क्या आपको उसकी आवाज़ सुनाई दी, तो उसका आंसर होगा नहीं। इसका मतलब हल्के से स्ट्राइक करने से जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो आपके लिए तो ऑडिबल होता है, लेकिन दूर खड़े व्यक्ति के लिए इनऑडिबल होता है। हम बोल सकते हैं कि ऐसे में जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो फेंट होता है, बहुत धीमा होता है, और जो साउंड हमें सुनाई नहीं देता है, सुनने लायक नहीं होता है, उसी साउंड को इनऑडिबल साउंड कहते हैं। एक्टिविटी इलेवन में हमें ऐसे वाइब्रेशंस क्रिएट करके बताए गए हैं जिसके वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो हमारे लिए इनऑडिबल होता है, वो हमें सुनाई नहीं देता है। इसके लिए आपको एक सिंपल पेंडुलम लेना है जिसकी लंबाई एक मीटर हो और इसको ऑसिलेट करवाना है। पेंडुलम में जो बॉब लगा रहता है वो ऑसिलेट करने लगेगा, लेकिन क्या आपको इससे कोई साउंड सुनाई देगा? तो इसका आंसर है नहीं। ऐसे बहुत सारे ऑब्जर्वेशन से पता चलता है कि जब भी वाइब्रेटिंग बॉडी का फ्रीक्वेंसी 20 साइकिल पर सेकेंड या 20 हर्ट्ज से कम होता है तो उस वाइब्रेशन से कोई भी ऑडिबल साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। इसीलिए हम बोल सकते हैं कि 20 साइकिल पर सेकेंड से कम फ्रीक्वेंसी वाला साउंड इनऑडिबल होता है और इनऑडिबल साउंड को इंफ्रासोनिक भी कहा जाता है। एक्सपेरिमेंट से हमें ये भी पता चलता है कि बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाले वाइब्रेशंस भी ऑडिबल साउंड प्रोड्यूस नहीं करते हैं। जिन वाइब्रेशंस का फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज या 20 किलो हर्ट्ज से ऊपर होता है, उन साउंड वाइब्रेशंस को अल्ट्रासोनिक्स कहा जाता है। हमारा ह्यूमन ईयर इस साउंड को भी रिकॉग्नाइज नहीं कर सकता है। अगर अल्ट्रासोनिक साउंड भी होगा तो भी हमें सुनाई नहीं देगा। इसीलिए हम कंक्लूड कर सकते हैं कि ऐसा साउंड जिसका फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज के बीच में होता है, 20,000 हर्ट्ज को किलो हर्ट्ज में 20 किलो हर्ट्ज बोल सकते हैं, जिसका फ्रीक्वेंसी इन दोनों के बीच में होता है वही हमारे लिए ऑडिबल होता है, वही साउंड हमें सुनाई देता है। इस एक्टिविटी से हम कंक्लूड कर सकते हैं कि ह्यूमन ईयर के लिए ऑडिबल रेंज 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में होता है। अगर साउंड का फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होगा तो वो हमारे ह्यूमन ईयर को सुनाई नहीं देगा। अगर साउंड का फ्रीक्वेंसी 20 हर्ट्ज से कम होता है तो उस साउंड को इंफ्रासोनिक साउंड्स कहते हैं, और अगर साउंड का फ्रीक्वेंसी 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा होता है तो उस साउंड को अल्ट्रासोनिक साउंड या अल्ट्रासाउंड्स कहते हैं। इस वाले do you know में बताया गया है कि वेल्स और एलिफेंट्स इंफ्रासोनिक रेंज वाले साउंड प्रोड्यूस कर सकते हैं। ऐसा भी देखा गया है कि कुछ एनिमल्स भूकंप के जस्ट पहले डिस्टर्ब हो जाते हैं, उनको पहले ही पता चल जाता है कि कुछ बुरा होने वाला है। ऐसा इसीलिए क्योंकि अर्थक्वेक के जस्ट पहले एक लो फ्रीक्वेंसी का इंफ्रासाउंड क्रिएट होता है जो कि एनिमल्स को सुनाई देता है। इसी फीचर के कारण एनिमल्स को अर्थक्वेक से बचने का मौका मिल जाता है। एक और do you know यहाँ पर है, इसमें बताया गया है डॉल्फिन्स, बैट्स और पोर्पोइजेस जैसे aquatic animals ultrasonic sound produce करते हैं। डॉग्स के पास ये एबिलिटी होता है कि वो 20 किलो हर्ट्ज से भी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाले साउंड को सुन सकते हैं। पुलिस अक्सर कुत्तों को ट्रेन करने के लिए हाई फ्रीक्वेंसी वाली सीटियों का इस्तेमाल करती है, जिसकी आवाज़ ह्यूमंस नहीं सुन पाते हैं। आजकल हम लोग कई तरह के अल्ट्रासाउंड इक्विपमेंट्स का यूज़ करते हैं, जिसका इस्तेमाल इन्वेस्टिगेट करने के लिए और मेडिकल प्रॉब्लम्स का पता लगाने के लिए किया जाता है। नॉइज़ एंड म्यूजिक, अब हमें समझना है कि इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। हम अपने चारों तरफ कई तरह के साउंड सुनते हैं और उनका अलग-अलग इफेक्ट हमारे ऊपर पड़ता है। अलग-अलग व्यक्ति के लिए एक ही साउंड से रिलेटेड फीलिंग और उसका इफेक्ट डिफरेंट हो सकता है। एक साउंड जो किसी एक व्यक्ति को अच्छा लगता है, वही साउंड किसी दूसरे व्यक्ति के लिए डिस्टर्बिंग हो सकता है। लेकिन जनरली कुछ ऐसे साउंड होते हैं जो कि लोगों के लिए प्लीजिंग और सूदिंग होते हैं, लोगों को उनको सुनना अच्छा लगता है। वहीं कुछ ऐसे साउंड भी होते हैं जो कि लोगों के लिए डिस्टर्बिंग हो सकते हैं, उनसे लोगों को इरिटेशन हो सकता है और वो उनके लिए अनप्लीजेंट हो सकता है। हम अक्सर गलियों में कुत्तों का भौंकना सुनते हैं। जब ट्रैफिक जाम होता है तो ट्रक का, बस का, कार्स का आवाज़ हमें सुनाई देता है। ये सब हमारे लिए डेफिनेटली अनप्लीजेंट होता है। ये मैक्सिमम लोगों को सुनना पसंद नहीं होता है। ऐसे सभी साउंड जो हमारे लिए अनप्लीजेंट होते हैं उन्हीं साउंड को नॉइज़ कहा जाता है। नॉइज़ ऐसे साउंड होते हैं जो इर्रेगुलर या नॉन पीरियोडिक वाइब्रेशंस के कारण प्रोड्यूस होते हैं। इनका कोई फिक्स्ड पैटर्न नहीं होता है, इसी वजह से ये हमें अनप्लीजेंट लगता है। नॉइज़ वर्ड एक लैटिन वर्ड से डिराइव किया गया है, डेट इज़ नौसिया। नौसिया का मतलब होता है अनवांटेड या अनएक्सपेक्टेड या अनप्लीजेंट साउंड। साउंड की दुनिया इतनी बुरी भी नहीं है, बहुत सारे ऐसे साउंड भी होते हैं जो हमारे लिए प्लीजेंट होते हैं, उनको सुनना हमें बहुत अच्छा लगता है। एग्जाम्पल के लिए जब हम पंडित रविशंकर के सितार की आवाज़ सुनते हैं, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान के शहनाई की आवाज़ सुनते हैं, हरि प्रसाद चौरसिया के बांसुरी की आवाज़ सुनते हैं और लता मंगेशकर के गाने सुनते हैं तो हमें रिलैक्स्ड और हैप्पी फील होता है। ये साउंड हमें एक प्लीजेंट और कंफर्टेबल फीलिंग देते हैं। इसी वजह से इन साउंड को म्यूजिकल साउंड कहा जाता है। इसीलिए म्यूजिकल साउंड या म्यूजिक को डिफाइन करने के लिए हम बोल सकते हैं कि ये एक ऐसा साउंड है जिससे कि प्लीजिंग फीलिंग प्रोड्यूस होता है। ये हमें हैप्पी और कंफर्टेबल बनाता है और जितने भी म्यूजिकल साउंड होते हैं वो रेगुलर या पीरियोडिक वाइब्रेशन के कारण प्रोड्यूस होते हैं। एक और डू यू नो यहाँ पर दिया गया है जिसमें कि साउंड के क्वालिटी या टिम्बर के बारे में बताया गया है। साउंड का क्वालिटी साउंड का ऐसा कैरेक्टरिस्टिक्स है जिसकी मदद से हम दो साउंड के बीच में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, चाहे उन दोनों साउंड का पिच और लाउडनेस सेम ही क्यों ना हो। जो साउंड हमारे लिए ज़्यादा प्लीजेंट होता है उसे हम रिच क्वालिटी का साउंड कहते हैं और इसी वजह से म्यूज़िक को रिच क्वालिटी का साउंड माना जाता है। लेकिन नॉइज़ हमारे लिए अनप्लीजेंट होता है, इसलिए नॉइज़ को पुअर क्वालिटी का साउंड माना जाता है। हमारा अगला टॉपिक है नॉइज़ पॉल्यूशन। नॉइज़ पॉल्यूशन को डिफाइन करने के लिए हम बोल सकते हैं the disturbance produced by our environment by the presence of excessive or undesirable loud sounds of various kinds and forms is referred to as noise pollution. अलग-अलग सोर्सेज से आने वाले ज़रूरत से ज़्यादा और अनचाहे साउंड्स के कारण हमारे इन्वायरमेंट में जो डिस्टर्बेंस प्रोड्यूस होता है उसी डिस्टर्बेंस को नॉइज़ पॉल्यूशन कहा जाता है। दूसरे पॉल्यूटेंट्स के तरह नॉइज़ भी अधिकतर इंडस्ट्रियलाइजेशन और मॉडर्न सिविलाइजेशन के कारण ही क्रिएट होता है। नॉइज़ पॉल्यूशन का ये प्रॉब्लम छोटे टाउन्स या विलेजेस में तो नहीं होता है, लेकिन जो लोग ऐसे गांव में रहते हैं जो हाईवे के नज़दीक है या रेलवे ट्रैक या इंडस्ट्री के नज़दीक है, उनको बहुत ज़्यादा नॉइज़ झेलना पड़ता है। जब हम कॉलेज में थे, उड़ीसा की बात है, तो एक बार हमको भी हाईवे के नज़दीक रूम लेना पड़ा था। बरमूडा बस स्टैंड है ना, उसके जस्ट नज़दीक। इतना लाउड साउंड आता था, इतना इरिटेटिंग साउंड आता था कि मन में कभी-कभी ख्याल आता था कि काश ये कोई सपना होता जो टूट जाता और इतना इरिटेटिंग साउंड आना बंद हो जाता। Sources of noise pollution. Noise pollution mainly लोगों के कारण और मशीन्स के कारण प्रोड्यूस होता है। कुछ ऐसे ही सोर्सेज के बारे में यहाँ पर बताया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है, इसीलिए इसको याद रखिएगा। घर में हम लोग कई तरह के अप्लायंसेस और गैजेट्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि mixer, grinder, vacuum cleaner, lawn mower, television set, music system etcetera. जब इनको चलाया जाता है तो नॉइज़ क्रिएट होता है।
एक बहुत तेज साउंड क्रिएट होता है जो हमारे लिए इरिटेटिंग होता है। इसके अलावा सड़कों पर नॉइज़ क्रिएट होता है, ट्रैफिक में नॉइज़ क्रिएट होता है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में, प्ले ग्राउंड में नॉइज़ क्रिएट होता है, शॉपिंग मॉल और मार्केट प्लेसेस में भी नॉइज़ क्रिएट होता है, पाँच बार जो लाउड स्पीकर बजता है उसके कारण भी नॉइज़ क्रिएट होता है। ये सब भी नॉइज़ पॉल्यूशन का एक बड़ा कारण है। नंबर थ्री, जितने भी छोटे बड़े मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स होते हैं, जहाँ जहाँ कंस्ट्रक्शन का काम होता है उसके कारण अनप्लीजेंट साउंड क्रिएट होता है, जो कि बहुत ज़्यादा लाउडनेस वाला होता है। ऐसे नॉइज़ अक्सर तब प्रोड्यूस होते हैं जब बहुत सारे मशीन्स एक साथ चलाए जाते हैं। इन सब के अलावा ऐसे और भी बहुत सारे नॉइज़ पॉल्यूशन के सोर्सेस हैं जिन्हें हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। नॉइज़ तब भी क्रिएट होता है जब नल से पानी टपकता है, घड़ी चलती है या कूलर चलता है, और इस छोटे से नॉइज़ से भी हमें डिस्टर्बेंस या इरिटेशन हो सकता है। Effects of noise pollution on health. Health पर नॉइज़ पॉल्यूशन का क्या प्रभाव पड़ता है, इसके बारे में हमें अच्छे से समझना है। हम जानते हैं कि जब ज़रूरत से ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट होता है तो इससे हमें कई सारे हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। नॉइज़ हमें फिजियोलॉजिकली और साइकोलॉजिकली यानी कि शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से दोनों रूप से नुकसान पहुंचा सकता है। नॉइज़ पॉल्यूशन से होने वाले कुछ ऐसे ही बैड इफेक्ट्स के बारे में हमें बताया गया है, जिसके बारे में एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो आप इसको भी याद रखिएगा। नॉइज़ पॉल्यूशन के कारण सबसे पहला इफेक्ट जो हमें देखने को मिलता है वो है मेंटल हेल्थ का ख़राब हो जाना। लगातार नॉइज़ के कारण पैनिक क्रिएट हो सकता है, एक पर्सन जंपी हो सकता है, उसमें घबराहट हो सकती है और उसका फ्रस्ट्रेशन लेवल भी बढ़ सकता है। नॉइज़ के कारण एक पर्सन का कॉन्सेंट्रेशन लेवल भी घट जाता है। दूसरा है कि नॉइज़ पॉल्यूशन के कारण ह्यूमन हार्ट पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। नॉइज़ के कारण नींद गायब हो सकती है, हाइपरटेंशन हो सकता है, नर्वसनेस बढ़ सकता है, एंग्जाइटी हो सकता है, याद रखने की एबिलिटी घट सकती है और पर्सन एक्सट्रीम इमोशनल बिहेवियर दिखा सकता है। मतलब एक पर्सन को जल्दी से गुस्सा आ सकता है, वो तुरंत रोने लग सकता है, किसी छोटे से रीज़न के कारण भी बहुत इरिटेट हो सकता है। नॉइज़ पॉल्यूशन के कारण हियरिंग इम्पेयरमेंट भी हो सकता है, मतलब आदमी बहरा भी हो सकता है। नॉइज़ पॉल्यूशन के कारण हमें टेम्पररी डेफनेस भी हो सकता है। होता है ना कि कोई कान में आकर चिल्ला देता है तो कुछ देर तक हमें सुनाई नहीं देता है, इसी को टेम्पररी डेफनेस कहते हैं। और अगर इस तरह का नॉइज़ पॉल्यूशन बहुत लंबे समय तक बना रहता है तो एक पर्सन का ईयर्स परमानेंटली डैमेज भी हो सकता है। Measures to limit noise pollution. Noise pollution को कम करने के लिए, इसको कंट्रोल करने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। हमारी टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो चुकी है, फिर भी हर तरह के नॉइज़ को एलिमिनेट करना हमारे लिए अभी भी बहुत मुश्किल है, लेकिन फिर भी हम लोग नॉइज़ के इंटेंसिटी को कम करने की कोशिश कर सकते हैं ताकि इसके हार्मफुल इफेक्ट्स को कम किया जा सके। इसके लिए हम लोग साइलेंसिंग डिवाइसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे गन में साइलेंसर लगा देने के बाद गन की आवाज़ काफ़ी कम हो जाती है, उसी तरह से अगर साइलेंसिंग डिवाइसेस को एयरक्राफ्ट के इंजन्स में, ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स में, इंडस्ट्रियल मशीन्स में और होम अप्लायंसेस में लगा दिया जाए तो नॉइज़ को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। हमें पब्लिक प्लेसेस में लाउड स्पीकर्स और एम्पलीफायर्स के इस्तेमाल पर रोक लगानी चाहिए और जितने भी इंडस्ट्रियल यूनिट्स होते हैं उनको रेसिडेंशियल एरिया से दूर लगाना चाहिए। फैक्ट्रीज अगर दूर रहेंगी तो उसका नॉइज़ हमारे तक नहीं पहुंच पाएगा। हमें रोड्स के दोनों साइड पेड़ लगाने चाहिए क्योंकि ये भी बहुत हद तक साउंड को एब्जॉर्ब करते हैं। और एक सिंपल प्रिकॉशन, नॉइज़ के हार्मफुल इफ़ेक्ट्स को कम करने के लिए हमें ऐसे जगहों से जितना दूर हो सके उतना दूर रहना चाहिए जो नॉइज़ी है, जहाँ पर ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट होता है। अब चलिए इस चैप्टर का सबसे अंतिम टॉपिक पढ़ लेते हैं, हियरिंग इम्पेयरमेंट यानी कि बहरापन। टोटल हियरिंग इम्पेयरमेंट एक रेयर डिफेक्ट है, बहुत कम लोगों में पाया जाता है। जो लोग पूरी तरह से बहरे होते हैं अक्सर वो बचपन से ही बहरे होते हैं। और अगर पार्शियल डिसेबिलिटी है यानी कि कम सुनाई देता है तो इसका कई कारण हो सकता है, जैसे कि बीमारी के कारण भी ऐसा हो सकता है, इंजरी के कारण भी ऐसा हो सकता है और एज बढ़ने के कारण भी ऐसा हो सकता है। जिन लोगों को सुनाई नहीं देता है या कम सुनाई देता है वो साइन लैंग्वेज को सीखकर आसानी से दूसरे लोगों के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं। आजकल तो हियरिंग इम्पेयर्ड लोगों के लिए ऐसे टेक्नोलॉजिकल डिवाइसेस बन चुके हैं जिसकी मदद से एक आदमी आसानी से सुन सकता है जिसको सुनने में दिक्कत होती है और अपने क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकता है। इस फिगर में देखिए साइन लैंग्वेज की मदद से अल्फ़ाबेट के सभी लेटर्स को डिस्क्राइब किया गया है, जैसे कि ए को डिस्क्राइब करने के लिए ऐसे हाथ किया जाता है, बी के लिए ऐसे, सी के लिए ऐसे एंड सो ऑन। इस वाले do you know में देखिए एक हियरिंग एड के बारे में बताया गया है, एक ऐसे डिवाइस के बारे में बताया गया है जिसकी मदद से हियरिंग इम्पेयर्ड पर्सन आसानी से सुन सकता है। ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है जो कि बैटरी ऑपरेटेड होता है। इसमें एक माइक होता है और एक स्पीकर होता है। माइक आसपास के साउंड को कैप्चर करता है, उसे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, फिर उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल का एम्पलीफिकेशन होता है, मतलब उस साउंड का एम्पलीट्यूड बढ़ाया जाता है, मतलब उसको लाउड कर दिया जाता है और उसके बाद स्पीकर के थ्रू वही साउंड सुनाई देता है। इस डिवाइस की मदद से एक हियरिंग इम्पेयर्ड पर्सन जिसको ठीक से सुनाई नहीं देता था उसको भी आसानी से सुनाई देने लगता है। तो फाइनली हमने इस चैप्टर के सभी टॉपिक्स को तीन पार्ट्स में कंप्लीट कर लिया। अब हमें किस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन बनाना चाहिए आप कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का PLAYLIST ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहाँ पर एक लाइन से आपको हर चैप्टर का वीडियो मिल जाएगा। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।